मैं एक कविता आप लोगों को बता देता हूं कि जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था तो उस समय ग्राउंड पे सेंटिमेंट क्या था, ग्राउंड रिपोर्ट की बहुत चर्चा चलती है। तो एक कवि हैं साहिर योगेश। साहिर योगेश छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक पे जो लिखते हैं उसे आप लोग ध्यान से सुने। आसेतु हिमाचल प्यार का बंधन खून से जोड़ा जाता है, इस देवभूमि में दानवता का खून निचोड़ा जाता है, इन खेतों में फसल शत्रु के खून से बोई जाती है, और वो तलवार भवानी है जो दुश्मन के खून से धोई जाती है। विश्ववंदनी भारत मां का राज सिंहासन टूटा था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था, वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था। ये सिंहासन रामकृष्ण का, इंद्रप्रस्थ यह धर्मराज का, यह सिंहासन रामकृष्ण का, इंद्रप्रस्थ यह धर्मराज का, साली वाहन चंद्रगुप्त का, पुलकेशिन विक्रमादित्य का, पौरुष अशोक पृथ्वीराज का, गुरु अर्जुन राणा प्रताप का, पौरुषता की परंपरा का महापराक्रमी राजा था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था। सिंधु नर्मदा गंगा माई, ब्रह्मपुत्र यमुना कृष्णाई, तापी सतलज व्यास गोमती, कावेरी महानदी, भीमा गोदा सरयू पूर्णा, अलकनंदनी गंडक कोयना, सप्त सिंधु सह सरिता संगम राय दुर्ग पे होना था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था। तुकाराम और समर्थ आए, तुकाराम और समर्थ आए, धर्मराज के मार्ग दिखाए, काशी से गागा भट्ट आए, राज्यारोहण मुहूर्त लाए, दुर्ग दुर्ग दखन के गाए, आज हमारे राजा आए, आज हमारे राजा आए। ज्येष्ठ शुद्ध त्रयोदशी का दिन मंगल शुभ आया था, पुनराभिषिक्त होने वाला वह राष्ट्रपुरुष शिवराया था। यह हिंदू सेंटिमेंट था जब छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्यारोहण हुआ था।